नमस्कार, आप देख रहे हैं Good Morning TV और मैं हूँ आपके साथ कंचन। बड़ी खबर मध्य प्रदेश के Rewa से है, जहाँ Rewa के सुपरस्पेशलिटी हॉस्पिटल के कार्डियोलॉजी विभाग में पहला एमआरआई सेफ डबल चैंबर पेसमेकर किया। इस संबंध में जानकारी देते हुए हृदय रोग विशेषज्ञ डॉक्टर एस के त्रिपाठी ने बताया कि ये जटिल पेसमेकर सामान्य सिंगल चैम्बर पेसमेकर से बेहतर है। इसमें हृदय बिल्कुल सामान्य हृदय की तरह धड़कता है और भविष्य में हार्ट के फंक्शन में भी कोई कमी नहीं आती है। दूसरे हॉस्पिटल्स में इस प्रोसीजर की लागत तीन से चार लाख होती है, लेकिन सुपरस्पेशलिटी हॉस्पिटल Rewa में यही पेसमेकर डेढ़ लाख से कम में सफलतापूर्वक इम्प्लांट किया गया है। डॉक्टर एस के त्रिपाठी ने Good Morning TV के माध्यम से सभी लोगों से यह अनुरोध किया है कि अचानक चक्कर या बेहोशी आने जैसी समस्या पर अपने हृदय रोग विशेषज्ञ को अवश्य दिखाएँ। यह हार्ट ब्लॉक हो सकता है, इसमें पेसमेकर की जरूरत हो सकती है।
नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम डॉक्टर एस के त्रिपाठी है। मैं सुपरस्पेशलिटी हॉस्पिटल Rewa में असिस्टेंट प्रोफेसर और इंटरनेशनल कार्डियोलॉजिस्ट हूँ। साथ ही डिपार्टमेंट ऑफ इलेक्ट्रोफिजियोलॉजी में भी इंचार्ज हूँ। दोस्तों, सुपरस्पेशलिटी हॉस्पिटल Rewa के कार्डियोलॉजी डिपार्टमेंट में इंटरवेंशन शुरू हुए, वैसे अगर बोलें तो वन ईयर हो चुके हैं, क्योंकि एक साल पहले हमने एंजियोग्राफी स्टार्ट की थी और साथ में उस, उसके कुछ ही टाइम बाद हमने दो पेसमेकर एक साथ लगाए थे, फिर एक एंजियोप्लास्टी की। उसके बाद प्रोसीजर्स का सिलसिला चलता रहा। बीच में कोविड के कारण काम बंद हुआ, उसके बाद फिर से एंजियोग्राफी, एंजियोप्लास्टी, पेसमेकर चलते रहे। बीच में काफ़ी सारे प्रोसीजर्स हमने किए। इंडिविजुअली मैंने मोर देन हंड्रेड एंजियोप्लास्टी की, फिफ्टीन से ज़्यादा पेसमेकर लगाए। अभी रिसेंटली जो नई बात आपको बताने वाला हूँ वो ये है कि परसों की ही बात है, एक हमारे पेशेंट हैं वाई पी पांडे जी, वो हमारे पास आए थे चक्कर और बेहोशी की कंप्लेन से। उनके ईसीजी में ट्राइफेसिकुलर ब्लॉक था, जो कि बार-बार कंप्लीट हार्ट ब्लॉक में जा रहे थे। तो उनका प्लान किया गया पेसमेकर लगाने का। तो पेसमेकर में जो बेहतर पेसमेकर होता है वो डबल चैम्बर पेसमेकर होता है। अब डबल चैम्बर पेसमेकर समझाने के पहले सबसे पहले आप लोगों को ये जान लेना ज़रूरी है कि पेसमेकर होता क्या है। दोस्तों, हार्ट का खुद का एक इलेक्ट्रिकल सर्किट होता है, खुद के पेसमेकर्स होते हैं। अगर उस इलेक्ट्रिकल सर्किट या पेस हार्ट के जो नेचुरल पेसमेकर में ख़राबी आ जाती है तो हार्ट में जो है धड़कन बननी बंद हो जाती है, और धड़कन मान लीजिए कई बार ऊपर वाले चैम्बर में बनती है जो कि नीचे वाले चैम्बर में पहुंच नहीं पाती। तो इन सब कंडीशंस में पेसमेकर की ज़रूरत पड़ सकती है, क्योंकि पेशेंट क्या होता है कि अगर धड़कन कम बनती है तो बार-बार बेहोशी की हालत में जो है वो हमारे पास आता है। ऐसे में पहले तो टेम्परेरी पेसमेकर लगाया जाता है और थोड़े ही टाइम बाद उसको जो है परमानेंट पेसमेकर लगाने की ज़रूरत पड़ती है। परमानेंट पेसमेकर कई टाइप के होते हैं, जैसे single chamber, double chamber, double chamber और सिंगल चैम्बर एमआरआई सेफ। उसके साथ और भी डिवाइसेस हैं जैसे आईसीडी है, सीआरटी है, वो हाई एंड डिवाइसेस हैं। तो मोस्टली अभी तक हमने सिंगल चैम्बर पेसमेकर लगाए थे कंप्लीट हार्ट ब्लॉक वाले पेशेंट्स में, लेकिन ये एक ऐसा केस है जिसमें हमने प्लान किया कि डबल चैम्बर पेसमेकर लगाते हैं, क्योंकि पेशेंट अफोर्डिंग था, पेशेंट जो है डबल चैम्बर पेसमेकर लगाने के लिए सक्षम था। तो हमने पेशेंट को रेडी किया और काफ़ी जटिल प्रक्रिया थी, डेढ़ से दो घंटे का टाइम लगा और हमने डबल चैम्बर पेसमेकर इम्प्लांट किया। आ, ये प्रोसीजर्स कंप्लीट करने में हमारे टेक्नीशियन जय नारायण मिश्रा और सत्यम के जो है वो बहुत महत्वपूर्ण भूमिका थी। उनके बिना तो काम शायद हो ही नहीं पाता है, पेसमेकर लगाना बहुत ही मुश्किल था, लेकिन हमने बहुत अच्छी तरीके से सफलतापूर्वक पेसमेकर कंप्लीट किया। पेशेंट बिल्कुल स्वस्थ हैं और फोर टू फाइव डेज़ में हम उनको डिस्चार्ज कर देंगे। अब दोस्तों थोड़ा सा डिफरेंसेस जान लेते हैं कि सिंगल चैम्बर पेसमेकर और डबल चैम्बर पेसमेकर में आखिरकार डिफरेंसेस क्या हैं। तो दोस्तों ये हार्ट है, हार्ट में ये दो चैम्बर हैं, ऊपर ऊपर एट्रिया होता है, नीचे वेंट्रिकल होते हैं। तो बेसिकली पंपिंग चैम्बर जो होता है वो वेंट्रिकल होते हैं, ठीक है। तो वेंट्रिकल का कंटिन्यूसली पेस होना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि जब पेस होगा तभी ये कॉन्ट्रैक्ट करेगा और ब्लड जो है ब्रेन में और बॉडी के दूसरे पार्ट्स में पहुंचेगा और पेशेंट जो है अलाइव रहेगा या होश में रहेगा, अदरवाइज़ वो बेहोशी की हालत में चला जाएगा, जैसे कि कंप्लीट हार्ट ब्लॉक में होता है। तो जनरली क्या होता है कि अफोर्डेबिलिटी ना होने की वजह से या फिर कुछ ऐसे केस हैं जिसमें सिंगल चैम्बर लगाना उचित भी होता, होता है, जैसे ओल्ड एज है। तो लेकिन उनमें क्या होता है कि हम चूँकि सिर्फ वेंट्रिकल को पेश कर रहे होते हैं, वेंट्रिकल को ही इलेक्ट्रिकल जो है सप्लाई दे रहे होते हैं, तो उसमें क्या होता है कि एट्रिया और वेंट्रिकल के बीच का जो प्रॉपर कोऑर्डिनेशन है वो हो नहीं पाता है। तो ऐसे में क्या होता है कि धीरे धीरे जो है हार्ट का फंक्शन जो है वो डिटेरिएट हो, होता रहता है। लेकिन डबल चैम्बर पेसमेकर में क्या होता है कि लीड एक एट्रिया में होती है और एक वेंट्रिकल में होती है, तो उसमें एक कोऑर्डिनेशन बैठ पाता है, उसमें इतना स्मार्ट कनेक्शन होता है, स्मार्ट डिवाइस होती है, उसमें अलग-अलग एल्गोरिदम होते हैं, उसकी वजह से हार्ट जो है बिल्कुल नॉर्मल की तरह धड़कता रहता है और फ्यूचर में उसमें कम से कम प्रॉब्लम आने के चांसेस रहते हैं। इसलिए dual chamber pacemaker obviously single chamber pacemaker से बेहतर होता है।
तो दोस्तों ये एक नया प्रोसीजर था सुपरस्पेशलिटी हॉस्पिटल Rewa में, इसलिए मुझे लगा कि आप लोगों को ये जानकारी दे दूं, क्योंकि अभी तक ये प्रोसीजर हमारे यहाँ हुआ नहीं था, फर्स्ट टाइम हुआ है, सक्सेसफुली हुआ है। और इन फ्यूचर भी हम डबल चैम्बर पेसमेकर लगाते रहेंगे, साथ ही और हाई एंड डिवाइसेस हैं जैसे आईसीडी है, सीआरटी है, इसके लिए भी हम फ्यूचर में प्लान करेंगे, क्योंकि ये सारे प्रोसीजर्स करने में हम सक्षम हैं, हमारी लैब सक्षम है और वर्ल्ड क्लास लैब है हमारे पास। इसके अलावा भी और भी बहुत सारे प्रोसीजर हैं जो फ्यूचर में प्लान कर रहे हैं, जैसे बैलून मिट्रल वाल्वोटोमी है, पीडियाट्रिक प्रोसीजर्स हैं। तो धीरे धीरे करके इसको अलग अलग लेवल पे हम लोग इम्प्रूवमेंट इसमें करते जाएंगे। तो फ़िलहाल के लिए ये डबल चैम्बर पेसमेकर हमारे लिए एक नई उपलब्धि थी, इसलिए हमें लगा कि इसको शेयर करना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि बहुत सारे पेशेंट्स हैं जिनको पता ही नहीं रहता कि उनको कंप्लीट हार्ट ब्लॉक है, ट्राइफेसिकुलर ब्लॉक है, यानी इलेक्ट्रिकल वायरिंग में प्रॉब्लम है। तो मेरा बस यही कहना है कि अगर किसी को भी अचानक से बहुत तेज़ चक्कर आता है, बार बार बेहोशी आती है, तो तुरंत अपने कार्डियोलॉजिस्ट से मिलें, ईसीजी चेक कराएं। हो सकता है उनको ट्राइफेसिकुलर ब्लॉक या कंप्लीट हार्ट ब्लॉक हो, ऐसे पेशेंट्स में पेसमेकर की ज़रूरत पड़ेगी। तो वो अपने डॉक्टर से सलाह लेके सिंगल चैम्बर, डबल चैम्बर या जिस टाइप की भी डिवाइस की नीड होगी वो डिवाइस लगवा सकते हैं। और ये हर टाइप की डिवाइस लगाने में सुपरस्पेशलिटी हॉस्पिटल सक्षम है। तो दोस्तों स्वस्थ रहें, सुरक्षित रहें, अपने हार्ट के बारे में जो है पूरी जानकारी रखें। मैं भी आपको समय समय पे हार्ट के बारे में जानकारी देता रहूँगा। तो दोस्तों आ, मिलते हैं नेक्स्ट टाइम फिर से एक नई जानकारी के साथ, एक नई उपलब्धि के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।
इस खबर में फिलहाल इतना ही। और भी खबरों के अपडेट्स के लिए आप निरंतर बने रहिए Good Morning TV के साथ। नमस्कार। श्री शक्ति गृह उद्योग उतैली सतना। हमारा लक्ष्य हर बेरोजगार को रोजगार उपलब्ध कराना है। हमारे यहाँ करीब 200 प्रकार की छोटी बड़ी मशीनें उपलब्ध हैं। किसी भी जानकारी के लिए आज ही कॉल करें seven zero two four one five nine five double nine. ISO certified Shri Shakti Grih Udyog, Yadav Dharm, कांटा के पीछे, उतैली, सतना, मध्य प्रदेश।